नारायण नारायण।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं khabarchi news और मैं हूं आपके साथ अमित शर्मा। एक लंबे अरसे के बाद, जी हां, एक लंबे अरसे के बाद छत्तीसगढ़ फिल्म विकास निगम को शासन के द्वारा मंजूरी मिली है। कल एक बैठक के बाद ये निर्णय लिया गया। निर्णय तो ले लिया गया है, लेकिन जहां तक धरातल की बात है उसकी स्थिति कुछ और ही है। इस वक्त हमारे साथ छत्तीसगढ़ film and visual art society से जुड़ चुके हैं SUBHASH MISHRA जी। आ, मिश्र जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो विकास निगम का गठन जो किया जा रहा है, आप इसे किस तरह से देखते हैं कि कितनी तब्दीली इससे छत्तीसगढ़ी फिल्म इंडस्ट्री में आ सकती है?
देखिए, एक तो मुझे लगता है कि तब्दीली तो आ सकती, पर सवाल ये है कि उसका क्रियान्वयन कैसा होगा। मध्य प्रदेश फिल्म विकास निगम बना था जब हम लोग ये छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में था, तब कुछ लोग थे जिन्होंने कुछ काम किया। उसके बाद धीरे धीरे कालांतर में वो एक प्रकार से अनुपयोगी संस्था हो गई। हमारे राज्य में बहुत सारे निगम मंडल हैं, वो कितने उपयोगी हैं इस पर भी हमको बात करने की ज़रूरत है। सवाल है कि छत्तीसगढ़ फिल्म विकास निगम जो बना है, छत्तीसगढ़ में इस समय फिल्में बन रही हैं, उन फिल्मों को किस तरह की सब्सिडी मिलेगी, किस तरह की ट्रेनिंग प्रशिक्षण का कार्यक्रम होगा, क्योंकि हमारे पास फिल्म बनाने वाले तो बहुत हैं, पर फिल्म तकनीक जैसे पूना में फिल्म इंस्टीट्यूट है या एनएसडी है नाटक के लिए, उस तरह का अगर हम प्रशिक्षण संस्थान बनाएं, सारे संसाधन दें, तो तो कोई एक निगम का मतलब है। अगर केवल निगम में पांच अशासकीय सदस्य बन जाए, एक आदमी चेयरमैन बन जाए, उसको लाल बत्ती मिल जाए, तो उससे फिल्मों का कोई भला होगा ऐसा मुझे नहीं लगता। हम लोग पिछले चार साल से RAIPUR इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल कर रहे हैं। हम उसमें लगातार पूना फिल्म इंस्टीट्यूट के लोगों के साथ मिलकर यहाँ पे एप्रिसिएशन कोर्स कर रहे हैं। हम फिल्म तकनीक की बात कर रहे हैं, हम विश्व सिनेमा की बात कर रहे हैं, हम दुनिया की बात कर रहे हैं। तो हमारे पास में इतना सिनेमा बन रहा है, पर उसकी दिशा क्या है? कुछ सिनेमा को छोड़ दें तो बाकी क्या है? वो बम्बैया फिल्मों की नकल है। तो अगर जब तक हम तकनीक के रूप में, ज्ञान के रूप में, विश्व सिनेमा के स्तर पर, अपनी कला संस्कृति के स्तर पर अगर फिल्म विकास निगम काम नहीं करेगा, तो बाकी निगम जैसे भी कई निगम हैं यहाँ पे राज्य में, जाने कितने निगम हैं और उस निगम का कितना फायदा हो रहा है ये तो आप लोग बेहतर समझते होंगे। तो मुझे लगता है कि इसमें एक मतलब चिंतन की जरूरत है कि ये आप बनाना चाहते हैं, फिल्म सिटी बना देंगे। फिल्म सिटी से होगा क्या? रामोजी की हैदराबाद में फिल्म सिटी बनी है, बम्बई में कई फिल्म सिटी है। फिल्म सिटी सिटी में कौन लोग जाएंगे शूटिंग करने? अगर फिल्म विकास निगम का के से जुड़े लोगों की मंशा है कि यहाँ फिल्म सिटी बन जाए तो कुछ लोगों को रोजगार मिलेगा, पर फिल्म तकनीक किसको आएगी, प्रशिक्षण कहाँ से मिलेगा, कौन लोग आएंगे, फिर वो बाहर से लोग आएंगे। तो ये बहुत सारी, आज भी हमारे यहाँ के लोग जो हैं, कुछ स्टूडियो तो हमारे साथियों ने बनाया, पर कोई राउरकेला जा रहा है, कोई बम्बई जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है। तो हमको सोचना पड़ेगा, अगर हम अपने राज्य में चाहते हैं कि हमारी छत्तीसगढ़ी फिल्में विकसित हों, तो अन्य राज्यों की तरह एक तो हमको अपनी फिल्मों को दिखाना अनिवार्य करना पड़ेगा, दूसरा हमको अपनी फिल्मों की क्वालिटी भी सुधारनी पड़ेगी, फिल्म को सब्सिडी भी देना पड़ेगा जैसे कि यूपी में, बिहार में दे रहे हैं। तो ये बहुत सारे उपाय हैं जिस पर मुझे लगता है कि गंभीर बातचीत होनी चाहिए और जिनका एक दृष्टिकोण व्यापक है, उन लोगों को जब तक नहीं जोड़ेंगे इससे तो मुझे लगता है कि आप कोई भी निगम बना ले उससे बहुत ज़्यादा तो फ़ायदा मुझे नहीं दिखता है।
इसका हल किस तरह से निकाला जा सकता है?
नहीं देखिए, छत्तीसगढ़ अगर अपनी मंशा, हमारी अगर मंशा है कि हम चाहते हैं कि छत्तीसगढ़ का सिनेमा अच्छा इस्टेब्लिश हो, यहाँ पे अच्छे गंभीर सिनेमा बने, छत्तीसगढ़ की एक गंभीर पहचान पूरी देश दुनिया में हो, यहाँ की संस्कृति को जाने, जैसे हबीब तनवीर यहाँ की संस्कृति को बाहर ले गए, सत्यदेव दुबे बाहर ले गए या तीजन बाई बाहर ले गए। अगर हम चाहते हैं ईमानदारी से कि हमारा छत्तीसगढ़ लोगों के सामने एक बहुत ही सांस्कृतिक रूप से समृद्ध छत्तीसगढ़ दिखे, जो कला संस्कृति की दृष्टि से समृद्ध दिखे, तो हमें दृष्टि संपन्न लोगों को इसमें जोड़ना पड़ेगा। पूरे विश्व सिनेमा की हमको समझना पड़ेगा, यहाँ प्रशिक्षण की व्यवस्था करनी पड़ेगी, यहाँ फिल्म विकास निगम के साथ साथ जो फिल्म का इंस्टीट्यूट यहाँ खोलना पड़ेगा ट्रेनिंग का, ताकि जो नए फिल्म मेकर आ रहे हैं उनको इसका प्रशिक्षण मिले।
बात है कि विकास निगम को मंजूरी तो मिल गई है, लेकिन जहां तक इसके क्रियान्वयन की बात है वो कब तक होगा ये देखने वाली बात होगी। KHABARCHI news के लिए कैमरा।
नारायण नारायण।